तो चलो जल्दी जल्दी आ जाओ सारे लोग, तो हम लोग अपनी बातचीत करते हैं स्टार्ट। ठीक है, हाँ जी, नमस्कार नमस्कार सभी लोगों को नमस्कार। सर हैंडआउट्स दे देते तो बहुत अच्छा होता। देते हैं भाई, वन लाइनर रेडी कर रहा हूँ ना तो टाइम लगता है यार, लिख रहा हूँ उसको, फिर वो टाइप होगा, ठीक है, तो फिर देता हूँ। तब तक क्लास नोट्स जो मिल रही है उसको पढ़ते रहो, फिर ये टॉपिक हो जाएगा कंप्लीट तो हैंडआउट उसकी दे दूंगा। ठीक है, चलो तो आज की क्लास में हम लोगों को पढ़ना था 1922 से 1930 तक की घटनाएं। ठीक है, अब इसमें देखो एक चीज तो ये समझो कि असहयोग आंदोलन हो गया समाप्त, तो कांग्रेस के अंदर असहयोग आंदोलन समाप्त होने के बाद की क्या रणनीति होगी। ठीक है, तो असहयोग के बाद, ठीक, आफ्टर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, ठीक है, after non cooperation movement. Sir 26 और 27 का क्लास अपलोड नहीं है, ऐसा कैसे हो सकता है? 26 27 में क्या था? क्लास तो सारी अपलोड है। 8 पीएम पर दो क्लास होती, दूसरी कौन सी होती है? दूसरी कौन सी क्लास होती है 8 पीएम पे? हाँ अभी पहली स्लाइड है, बस शुरू करने जा रहा हूं। <coughs> हिंदी टीजीटी, अभी यार हिंदी टीजीटी का मैं क्या बताऊं, चलिए मैं पता कर लूंगा। ठीक है, चलिए शुरू करें फिर, शुरू किया जाए। नमस्कार स्मिता जी, नमस्कार। चलिए तो कांग्रेस में क्या होगा कि 1923 में, सॉरी उसके पहले 1922 में कांग्रेस का गया अधिवेशन हुआ। ठीक, क्या हुआ? गया अधिवेशन हुआ। कौन थे इसमें प्रेसिडेंट, कौन थे बताइए? गया अधिवेशन में प्रेसिडेंट कौन थे बताइए, बताइए, जवाब दीजिए। कौन थे? कोई कह रहा गांधी। अरे यार ऐसे कैसे काम चलेगा भाई? हम्म, तो गया अधिवेशन में अध्यक्ष कौन थे? सी आर दास। ठीक, गया अधिवेशन में अध्यक्ष कौन थे? सी आर दास। ठीक है, और इस अधिवेशन में इसको एक्सेप्ट कर लिया गया कि हमने असहयोग आंदोलन समाप्त कर दिया। ठीक, 1923 में कांग्रेस के भीतर, कांग्रेस के भीतर ही, यानी विद इन द कांग्रेस, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसको ध्यान रखिएगा। कांग्रेस के भीतर ही एक नई पार्टी, नई पार्टी का गठन हुआ। इसे क्या कहा जाएगा? स्वराज पार्टी। इसे क्या कहा जाएगा? स्वराज पार्टी कहा गया। ठीक है, तो स्वराज पार्टी जो है उसका फॉर्मेशन कब होगा? स्वराज पार्टी का फॉर्मेशन कब होगा? तो स्वराज पार्टी का फॉर्मेशन होगा फर्स्ट ऑफ जनवरी 1923। कहां पर होगा? इलाहाबाद। कहां पर होगा? इलाहाबाद, जिसका नाम अब क्या कर दिया गया है? प्रयागराज कर दिया गया है। फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं बेटा, फॉरवर्ड ब्लॉक बनेगा आपका कब? फॉरवर्ड ब्लॉक आपका कब बनेगा? 1939 में। ठीक है, 1939 में।
ठीक है, 1939 में। अरे 39 में बीना कुमारी जी क्या कर रही हैं आप? 1939 में फॉरवर्ड ब्लॉक बनेगा। हम बात कर रहे हैं अभी किसकी? स्वराज पार्टी की, ठीक। और इस पार्टी में जो प्रेसिडेंट थे, इस पार्टी में जो प्रेसिडेंट थे वो कौन थे? वो थे चितरंजन दास। और इसके जो सेक्रेटरी थे वो कौन थे? मोतीलाल नेहरू, ठीक। इसमें एक और व्यक्ति भी शामिल थे जिनका नाम था एनसी केलकर। एनसी केलकर भी शामिल थे, ठीक है। पर आप लोगों से ये वाला पूछा जाएगा कि स्वराज पार्टी में कौन-कौन था, तो कौन-कौन था? चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू। क्लियर है? क्लियर है? इस पार्टी का मोटिव क्या है? इस पार्टी का मोटिव क्या था? मोटिव ऑफ द पार्टी क्या था? केंद्रीय विधानमंडल के चुनाव में, केंद्रीय विधानमंडल के चुनावों में हिस्सेदारी, केंद्रीय विधानमंडल के चुनाव में हिस्सेदारी, to participate in central legislative assembly, केंद्रीय विधानमंडल के चुनाव में हिस्सेदारी, ठीक है। सर कल हम लोगों का फेस्टिवल है, क्लास ऑफ रहेगी। बेटा मैंने ना पूछा नहीं है इसके बारे में, मैं पूछ लेता हूँ, ठीक है, क्लियर है। तो केंद्रीय विधानमंडल के चुनाव में हिस्सेदारी, अजहर अंसारी जी क्लास जो लाइव होती है वो बाद में रिकॉर्डेड हो सकती है, अगर आप इस समय नहीं देख पाते हैं नेट की वजह से तो आप बाद में देख सकते हैं। तो कांग्रेस के अंदर एक लोग वो थे जो कह रहे थे कि हम क्या करेंगे, हम चुनाव लड़ेंगे और चुनाव लड़के केंद्रीय विधानमंडल में पहुंचेंगे और अंदर पहुंच के सरकार की नीतियों का क्या करेंगे, बहिष्कार करेंगे, सरकार की पॉलिसीज को क्या करेंगे, एक्सपोज करेंगे, सरकार की नीतियों का विरोध करना, सरकार की नीतियों का विरोध करना, To expose to exposed government policies. लेकिन गांधी जी इसके समर्थन में नहीं थे। उनका मानना यह था कि अगर हम सरकार के पास पहुँच जाएँगे तो धीरे धीरे उनकी स्थितियाँ भी हमारे अंदर क्या हो जाएँगी, शामिल होना शुरू हो जाएँगी। ठीक? तो इन लोगों को क्या बोला गया? इन लोगों को चेंजर्स कहा जाएगा। इन लोगों को क्या कहा जाएगा? चेंजर्स कहा जाएगा, परिवर्तनवादी कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा? परिवर्तनवादी कहा जाएगा। मतलब चितरंजन दास, मोतीलाल नेहरू, ये सारे लोग क्या होंगे? चेंजर्स कहलाएँगे। ठीक है? चेंजर्स कहलाएँगे। ठीक है? दूसरा धड़ा जो कांग्रेस का था वो कह रहा था कि नहीं, हमें रचनात्मक कार्यों को बढ़ाना चाहिए, रचनात्मक कार्यों को बढ़ावा। ठीक है? जो पब्लिक वर्क है, जो क्रिएटिव वर्क्स हैं, उनको बढ़ावा देना चाहिए। इसमें जो लोग आएँगे वो बोलेंगे कि किसी तरह की कोई रणनीति बदलने की ज़रूरत नहीं है, तो इनको नो चेंजर्स कहा जाएगा या गैर परिवर्तनवादी कहा जाएगा। यहाँ से सवाल आ जाएगा, गैर परिवर्तनवादी कहा जाएगा। ठीक, पिछली स्लाइड दिखा दीजिए सर। लो भाई, पिछली स्लाइड देख लो। तो उन्हें क्या बोला जाएगा? उन्हें गैर परिवर्तनवादी बोला जाएगा। ठीक, इसमें राजेंद्र प्रसाद, वल्लभ भाई पटेल, महादेव देसाई, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, इनमें कौन कौन लोग आ जाएँगे? राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद, महादेव देसाई, महादेव देसाई, सी राजगोपालाचारी, सी राजगोपालाचारी, ठीक है, सी राजगोपालाचारी, वल्लभ भाई पटेल, वल्लभ भाई पटेल एटसेट्रा, ये लोग इसके अंदर आ जाएँगे। यानी कांग्रेस क्या हो गया? कांग्रेस क्या हो जाएगा? कांग्रेस दो धड़ों में बट जाएगा। हाँ, चेंजर्स में बेसिकली स्वराज पार्टी वाले लोग आ जाएँगे। स्वराज पार्टी वाले लोग कहेंगे कि हमको चुनाव लड़ना चाहिए, केंद्रीय विधानसभा का होने वाला था, और हमें सरकार के अंदर पहुँच के सरकार की नीतियों को क्या करना चाहिए, एक्सपोज करना चाहिए। तो उनको चेंजर्स यानी जो रणनीति में परिवर्तन चाहते हैं। कुछ हैं जो गांधी के रचनात्मक कार्यों को बढ़ाने का काम करेंगे, जो गांधी ने पब्लिक वर्क किया था उसको बढ़ाने का काम करेंगे, मतलब कांग्रेस के ज्यादा से ज्यादा सदस्य बनाना, जो चवन्निया सदस्य जिनको बोलते थे, 25 पैसे का चंदा देकर आप कांग्रेस में शामिल हो सकते थे। हिंदू मुस्लिम में एकता स्थापित करना, चरखे और खादी का इस्तेमाल करना ज्यादा से ज्यादा, चरखा और खादी इस समय तक नेशनलिज्म का सिंबल बन चुका था, क्योंकि गांधी ने लगातार बोला कि बायकॉट ऑफ़ फॉरेन क्लोथ्स करना है, विदेशी वस्त्र का बहिष्कार करना है। तो बात यह है कि विदेशी वस्त्र का बहिष्कार करके आदमी नंगा तो घूमेगा नहीं, कपड़ा तो पहनने के लिए चाहिए। तो इसलिए गांधी बोलेंगे कि खादी का इस्तेमाल करो तो राष्ट्रीयता का प्रतीक बनने लगेगी। इस समय गांधी जो है वो एक बॉम्बे में किसी मीटिंग में गए हुए थे, जहाँ लोगों ने बोला कि आप कहते हैं कि खादी का इस्तेमाल करो, पर खादी तो बहुत महँगी पड़ती है। तो गांधी बोलेंगे, कम पहनिए तब। उसी समय से गांधी ने फिर पूरा जीवन जो है वो धोती और गमछे में बिता दिया, खादी का बना हुआ, खुद से स्पिनिंग करेंगे, खुद से स्पिनिंग करेंगे, ठीक है? खुद से क्या करेंगे? चरखा चलाएँगे। तो नतीजा क्या होगा कि खादी और चरखा राष्ट्रीयता के प्रतीक बन गए, became the symbol of nationalisation, nationalism, प्रतीक बन गए। क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? बेटा गरम दल अब इस समय गरम दल या नरम दल में नहीं रह जाएगा, लोग कांग्रेस के अंदर ही हो जाएँगे, दोनों धड़ा एक हो जाएगा, दोनों में 1916 में समझौता हो गया था ना। क्लियर है भाई? सर ये भी बता दीजिए कि इससे रिलेटेड क्वेश्चन क्या कैसे बनेंगे। प्रशांत जी क्वेश्चन ऐसे बनेंगे कि नो चेंजर्स किन्हें कहा जाएगा, चेंजर्स किन्हें कहा जाएगा, नो चेंजर्स में कौन होंगे, चेंजर्स में कौन होंगे, ऐसे बनते हैं सवाल। ठीक है। अच्छा, लगातार चूँकि ये लोग बात कर रहे थे तो 1924 में एक पैक्ट होगा किसके किसके बीच में, गांधी, क्योंकि गांधी तो जेल में थे इस समय, ब्रिटेन वालों ने उठा के जेल में डाल दिया था, और उसके साथ साथ सी आर दास के बीच में पैक्ट साइन हुआ। गांधी दास समझौता बोलते हैं इसे। क्या बोलते हैं? गांधी दास समझौता। और ये समझौता होगा कि कांग्रेस अपने मूल मुद्दे से नहीं भटकेगी। मूल मुद्दा है लोगों को जागृत करना और अगले आंदोलन की तैयारी करना। और बोला जाएगा क्या? और बोला जाएगा कि स्वराज पार्टी, स्वराज पार्टी के चुनावों में भागीदारी को भागीदारी को एक्सेप्ट कर लिया जाएगा, स्वीकार कर लिया गया, स्वीकार कर लिया गया। चेंजर्स में कौन होंगे, कौन पूछ रहा है? यहाँ लिखा है ना बेटा, चेंजर्स में वही लोग होंगे जो स्वराज पार्टी वाले लोग होंगे। फिर से नाम लिखूं क्या? लो, Motilal Nehru, C R Das etcetera, दो लोगों का नाम याद रखना, ठीक है, क्लियर है? ठीक। तो कांग्रेस जो है वो इस हिसाब से काम जो है वो करती रहेगी। तब तक आपको मालूम है एक बड़ी चीज क्या होगी, एक बड़ी चीज ये होगी कि 1927 में, 1927 में साइमन कमीशन नियुक्त हुआ, साइमन कमीशन नियुक्त हुआ, Simon commission, Simon commission was appointed, Simon Commission was appointed in 1927 in Britain. ठीक है, साइमन जो थे इसके अध्यक्ष जो थे वो कौन थे? तो अध्यक्ष थे John Simon, John Simon, John Simon. और ये किससे थे? लिबरल पार्टी से थे। किससे थे? लिबरल पार्टी से थे, उदारवादी दल से थे। किससे थे? उदारवादी दल से संबंधित थे। ब्रिटेन में एक कमीशन बनाया गया और ब्रिटेन में एक कमीशन ये बनाया गया जिसको भारत के राजनीतिक स्थिति का क्या करना था, विश्लेषण करना था। पॉलिटिकल सिचुएशंस इन इंडिया जो है या पॉलिटिकल स्टेटस इन इंडिया, उसको क्या करना था, समझना था। भारतीय लगातार एक चीज की डिमांड कर रहे थे, वो थे सेल्फ डोमिनियन की, सेल्फ डोमिनियन की डिमांड कर रहे थे। और सेल्फ डोमिनियन की डिमांड में इंडियंस कह रहे थे कि हमें कुछ हद तक कानून बनाने की स्वतंत्रता दी जाए। तो इंडियंस रूलिंग के लिए रेडी हैं कि नहीं, एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस के लिए रेडी हैं कि नहीं, इस चीज को लेकर एक कमीशन बनाया गया। हालाँकि लॉर्ड इरविन जो इस समय गवर्नर जनरल था, उसको यह लग रहा था कि यहाँ पर गड़बड़ हो सकती है, इसलिए उसने क्या किया, उसने क्या किया, उसने एक सजेशन दिया। क्या सजेशन दिया? तो लॉर्ड इरविन के सुझावों पर, लॉर्ड इरविन के सुझावों पर भारतीयों को भारतीयों को इस कमीशन से, इस कमीशन से बाहर रखा गया, बाहर रखा गया, मतलब भारतीय इसके अंदर शामिल नहीं थे, ठीक। तो no Indians was included in this commission on the suggestion of, on the suggestion of Lord Irwin. आप इमेजिन कीजिए कि भारत में एक कमीशन आ रहा है जिसको ये देखना है कि कौन लोग जो है भारत के लोग ठीक से कर पाएँगे कि नहीं कर पाएँगे, ठीक है, ठीक से अपना शासन चला पाएँगे कि नहीं चला पाएँगे, और आप एक कमीशन बना रहे हो और हम लोगों से ही नहीं पूछ रहे हो, मतलब हमारे लिए कर रहे हो और हम ही से राय नहीं ले रहे हो। तो आप होते अगर उस समय में और आपको पता चलता कि ये कमीशन इंडिया आ रहा है, तो आप इस कमीशन का दिल खोल के स्वागत करते या आप इस कमीशन का विरोध करते? हाँ, निभा कुमारी जी, 24 में बेलगांव का अधिवेशन हुआ था, गांधी अध्यक्ष थे, एकमात्र अधिवेशन था जिसकी उन्होंने अध्यक्षता की थी। विरोध करते। तो 3 फरवरी, थर्ड ऑफ फरवरी 1928 को Simon commission, Simon commission Bharat पहुँचा। भारत में भी कहां पर? बॉम्बे में। भारत में भी कहां पर? बॉम्बे में भारत पहुंचा। और भारतीयों द्वारा, भारतीयों द्वारा इस कमीशन का, इस कमीशन का विरोध किया गया, विरोध किया गया। तो चारों तरफ क्या होने लगा? चारों तरफ क्या होने लगा? प्रोटेस्ट होने लगा। चारों तरफ क्या होने लगा? प्रोटेस्ट होने लगा, ठीक है। चारों तरफ क्या होने लगा? प्रोटेस्ट होने लगा। Sir what is, what are the objective to set up commission? इसमें एक लाइन में समझ लो, तो objective of this commission was to check the political status of India if provided self dominion status. तो सेल्फ डोमिनियन अगर दिया जाए तो भारतीय तैयार हैं कि नहीं तैयार हैं। दरअसल 1919 में एक एक्ट आया था जिसे हम मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म कहते हैं, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार बोलते हैं, ठीक है।
उसमें यह कहा गया था कि भारत में क्या एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म से क्या असर पड़ा है, इसको देखने के लिए 10 साल बाद एक क्या बनाया जाएगा, कमीशन बनाया जाएगा। पर वो आनन फानन में क्या किया गया, थोड़ा सा जल्दी बना लिया गया, 27 में ही क्या कर लिया गया, बना लिया गया। ठीक है, तो भारतीय इसका क्या करेंगे, विरोध करेंगे। क्यों विरोध करेंगे? क्योंकि इस कमीशन में एक भी इंडियन मेंबर नहीं था, क्योंकि इस कमीशन में एक भी इंडियन मेंबर नहीं था। इसीलिए याद रखिएगा कि साइमन कमीशन को, साइमन कमीशन को क्या कहा जाता है, इसे सर्व श्वेत आयोग कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सर्व श्वेत आयोग कहा जाता है, ऑल व्हाइट कमीशन कहा जाता है। क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? तो इसे क्या बोला जाता है? सर्वश्वेत आयोग बोला जाता है। तो 3 फरवरी 1928 को साइमन कमीशन कहाँ आता है? बॉम्बे में आता है। ठीक है, साइमन कमीशन कहाँ आता है? बॉम्बे में आता है। ठीक बेटा, आस्था, और इससे पहले और किसी ने पूछा था कि सर प्रैक्टिस कब होगी। मैंने पहले ही कहा है कि समय कम है, पढ़ना ज्यादा जरूरी है। प्रैक्टिस तो मैं लास्ट के 5-6 दिनों में भी करा सकता हूं। ठीक, मैंने ऑलरेडी वाईटी के ऊपर Indian National Movement की क्लासेस में बीपीएससी ने जितने क्वेश्चन पूछे हैं, एससीईआरटी में जितने क्वेश्चन बन सकते हैं, वो मैंने ऑलरेडी कराए हैं। ठीक है, अगर आपका बहुत मन हो रहा हो प्रैक्टिस करने का तो आप वहां से कर लीजिए, और अगर आपको क्वेश्चन ही चाहिए तो मैं एक काम करता हूं, कल से क्लासेस बंद करा देता हूं, आपको Indian National Movement से 500 क्वेश्चन बना के दे देता हूं, पढ़ के चले जाइएगा, नहीं आया तो कहिएगा फिर। यार मेरे को ना मेरा काम करने दो, तुम्हारा काम है पढ़ना, पढ़ो। ठीक है, जितना पढ़ा रहे हैं ना उसको ढंग से पढ़ो, ये शॉर्टकट मत निकालो, शॉर्टकट से ना नौकरियां नहीं लगती हैं। ठीक है, बिल्कुल बेटा, वो पीआरटी और टीजीटी पीजीटी सबके हिसाब से करा दूंगा, पहले पढ़ तो लो। ठीक है, कल भी इसका मतलब आप कल की क्लास में नहीं थे, परसों की क्लास में भी मैंने खोलकर दिखाया था कि यहां पर देखो ये सारी लिस्ट बनी हुई है।
तो साइमन कमीशन को क्या बोला जाता है? सर्वश्वेत आयोग बोला जाता है। तो आपसे पूछ दिया जाएगा कि किसे ऑल व्हाइट कमीशन कहते हैं, तो किसे कहते हैं? साइमन कमीशन को कहते हैं। ठीक, तो जब साइमन कमीशन का अपोज होने लगा चारों तरफ, जहां जहां भी साइमन जाते थे तो उनको काले झंडे दिखाए जाते थे, साइमन गो बैक का क्या किया जाता था, नारा लगाया जाता था। ठीक, तो उस समय के जो भारत सचिव थे, जो इंडियन सेक्रेटरी या सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे, उनका नाम था लॉर्ड बिरकनहेड। ठीक, तो लॉर्ड बिरकनहेड ने एक चुनौती दे दी भारतीयों के विरोध को देखते हुए, भारतीयों के विरोध को देखते हुए लॉर्ड बिरकनहेड, लॉर्ड बिरकनहेड जो कि क्या थे उस समय, भारत सचिव थे, भारत सचिव थे। लॉर्ड बिरकनहेड ने भारतीयों को, भारतीयों को एक संविधान का निर्माण करने की, निर्माण करने की चुनौती दी। एक संविधान का निर्माण करने की क्या की, चुनौती दी। Lord Birkenhead challenges Indians to make a constitution, to make a constitution. कि अगर आप लोगों को इतना ही पता है तो आप लोग एक काम करिए, आप लोग एक क्या करिए, आप लोग एक क्या करिए, आप लोग एक संविधान बना के दिखाइए। ठीक है, आप लोग एक क्या करिए, संविधान बना के दिखाइए। ठीक है, आप लोग क्या करिए, एक संविधान बना के दिखाइए। तो इंडियंस ने ये चैलेंज क्या किया, एक्सेप्ट किया, और भारतीयों ने इस चुनौती को स्वीकार किया। भारतीयों ने इस चुनौती को स्वीकार किया तथा कांग्रेस ने मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में, मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में एक कमेटी गठित की, कमेटी गठित की। A committee was formed, a committee was formed by Indians under the, under the director, under the presiding, under the presiding of Motilal Nehru. ठीक, और इस कमेटी का नाम क्या पड़ा? इस कमेटी का नाम पड़ा नेहरू समिति। क्या नाम पड़ा? नेहरू कमेटी। क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? सर काकोरी 1925 छूट गया, इसीलिए कह रहा हूं मेरे को पढ़ा लेने दो, ठीक है, तो सब आ जाएगा, ठीक, परेशान मत हुआ करो, पढ़ाने दो और पढ़ो चुपचाप। क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? लॉर्ड बिरकनहेड लिखा है बेटा, कमेटी के बाद गठित लिखा हुआ है, ठीक है, क्लियर है, ठीक है भाई। चलिए अब जरा ध्यान से सुनिएगा, नोट करके आपको कुछ कुछ बातें बता रहा हूं, ठीक है। साइमन कमीशन में, साइमन कमीशन में कुल 7 सदस्य थे। कुल कितने मेंबर थे? Total member in Simon Commission is seven. ठीक, साइमन कमीशन में कुल कितने सदस्य थे? सात सदस्य थे। लॉर्ड बिरकनहेड बेटा सेक्रेटरी ऑफ इंडिया था उस समय, सेक्रेटरी ऑफ इंडिया था उस समय। ठीक है, क्लियर है भाई? क्लियर है भाई? ठीक। नेहरू समिति में कुल ग्यारह सदस्य थे, ग्यारह सदस्य थे। ठीक, टोटल नंबर ऑफ मेंबर कितने थे? इलेवन थे। टोटल नंबर ऑफ मेंबर कितने थे? इलेवन। ठीक है, नेहरू समिति ने औपनिवेशिक, औपनिवेशिक स्वराज्य की, जिसको इंग्लिश में कहते हैं self dominion, self dominion status की मांग की, मांग की, जिसका विरोध जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस ने किया, क्योंकि ये पूर्ण स्वराज की मांग कर रहे थे, पूर्ण स्वराज की मांग कर रहे थे। ये लोग किसकी मांग कर रहे थे? ये लोग कह रहे थे कि हमें टोटल इंडिपेंडेंस चाहिए। हमें क्या चाहिए? टोटल इंडिपेंडेंस चाहिए, हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए, हमें पूर्ण स्वराज चाहिए। ठीक है, सेल्फ डोमिनियन स्टेटस का मतलब है कि कुछ मुद्दों पर हम कानून, अ, कुछ मुद्दों को छोड़कर बाकी सारे मुद्दों पर हम कानून क्या करेंगे, पढ़ाएँगे। ठीक, बाकी सारे मुद्दों पे क्या करेंगे, हम कानून बनाएँगे, हम कानून क्या करेंगे, कराएँगे। ठीक है, जवाहरलाल नेहरू नेहरू समिति के या नेहरू कमेटी के सचिव थे सचिव थे, परंतु उन्होंने इस पर हस्ताक्षर नहीं किया। उन्होंने इस पर हस्ताक्षर नहीं किया, उन्होंने सिग्नेचर करने से मना कर दिया कि अगर आप टोटल इंडिपेंडेंस नहीं करेंगे तो हम लोग इस पर हस्ताक्षर नहीं करेंगे। सुभाष चंद्र बोस ने भी इस पर वॉकआउट कर दिया कि भाई ऐसी बात है तो मैं साथ में हूँ। हालाँकि सिग्नेचर नहीं करने का काम जो है वो किसने किया था? जवाहरलाल नेहरू ने। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है बताइए। ठीक है। इसका मतलब आप देख रहे हैं कि 1928 तक इस कमेटी ने एक संविधान बना लिया। हालाँकि उस संविधान के अंदर सेल्फ डोमिनियन स्टेटस मांगा गया था, ना कि कंप्लीट इंडिपेंडेंस माना गया था। ठीक है, क्या मांगा गया था? सेल्फ डोमिनियन स्टेटस मांगा गया था, औपनिवेशिक स्वराज्य मांगा गया था, ना कि पूर्ण स्वराज्य माना गया था। और इस बात का जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, इस टाइप के लोग क्या कर रहे थे? विरोध कर रहे थे। तो जो चुनौती दी थी ना बिरकन हेड ने, विदेश सचिव जो था, भारत सचिव जो था बिरकन हेड, उसने यही चुनौती दी थी कि एक ऐसा संविधान तैयार करो जिसपे सारे लोग तैयार हो जाएँ, क्योंकि अंग्रेजों को पता था कि जब भी साथ काम करने की बात आएगी ये इंडियंस कभी भी एकजुट नहीं हो सकते। उसको इस बात का यकीन था और उसका यकीन बिल्कुल क्या बन गया, सच्चाई बन गई जब नेहरू कमेटी क्या हो गई, असफल हो गई। तो Nehru report, Nehru report, Nehru report असफल हो गई क्योंकि सारे लोग एक मत नहीं हुए, असफल हो गई। ठीक, मोहम्मद अली जिन्ना जो है उन्होंने साइमन कमीशन का अपोज किया था, पर उन्होंने अपना 14 फॉर्मूला भी इस समय दे दिया था। 14 फॉर्मूला मतलब उन्होंने 14 डिमांड रख दी थी कि मुस्लिमों के लिए सीटें बढ़ाई जाएँ, मुस्लिम जो बहुल इलाके हैं वो ऑटोनॉमी एक्सेप्ट कर ली जाए। तो ये सारी बातें उन्होंने उस 14 फॉर्मूला के अंदर क्या कर दी, लिख दी। तो आपसे पूछा जाता है कि जिन्ना ने 14 सूत्री फॉर्मूला कब दिया था?
इसी समय इसी समय जिन्ना ने अपना चौदह सूत्रीय formula formula fourteen formula fourteen formula दिया था। हालाँकि जिन्ना साइमन कमीशन के विरोध में थे, साइमन कमीशन के विरोध में थे। तो he was opposed, he was, he oppose Simon Commission, विरोध में था। तो he opposed, he opposed, opposed Simon Commission, ठीक है। और सुभाष चंद्र बोस लोग तो पहले ही उसके विरोध में थे, ठीक। सुभाष चंद्र बोस लोग पहले ही क्या थे, विरोध में थे, ठीक है। और अंबेडकर ने, अंबेडकर ने साइमन कमीशन का, साइमन कमीशन का समर्थन किया था, समर्थन किया था। और इस इनफैक्ट सरकार ने एक कमेटी बनाई थी साइमन कमीशन को सपोर्ट करने के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए बॉम्बे में। उसमें अंबेडकर जो है वो क्या थे, सदस्य भी थे। तो वो क्या कर रहे थे, इसका सपोर्ट कर रहे थे। तो Ambedkar, Ambedkar supported, Ambedkar supported Simon Commission, Simon Commission, ठीक। गांधी जी कहाँ थे? गांधी जी बेटा जेल से छूटे थे थोड़े दिन पहले और वो अपना रचनात्मक कार्यों को करने में लगे थे क्योंकि उनको पता था कि बहुत जल्दी कोई बड़ा आंदोलन छेड़ना पड़ेगा। क्लियर है भाई? क्लियर है भाई? गांधी अपना काम कर रहे थे, ये सब बकलोली कर रहे थे, गांधी अपना चुपचाप अपने काम में लगे थे। एकला चलो रे उनका फॉर्मूला था ना कि अगर कोई नहीं करेगा तो हम अकेले करेंगे। ऐसे ही नहीं वो आदमी इतना बड़ा डायलॉग दे देते हैं 1940 तक जाते जाते कि अगर कांग्रेस तैयार नहीं होगी तो मैं देश की बालू से कांग्रेस से बड़ा आंदोलन खड़ा कर दूँगा। अपने ऊपर भरोसा होना चाहिए इतना कॉन्फिडेंस बोलने के लिए। जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस और सत्यमूर्ति, सत्यमूर्ति। ठीक, तीन नाम याद रखना है आपको, सत्यमूर्ति, जे एल नेहरू और एस सी बोस यानी सुभाष बाबू, सुभाष चंद्र बोस। इन लोगों ने क्या किया, ऑल इंडिया इंडिपेंडेंस लीग बनाई, ने ऑल इंडिया इंडिपेंडेंस लीग की स्थापना की कि हम लोग क्या करेंगे, हम लोग पूर्ण स्वराज के लिए बात करेंगे। ठीक है, पूर्ण स्वराज के लिए बात करेंगे। अब साइमन कमीशन का जब चारों तरफ क्या हो रहा था, विरोध हो रहा था, तो उस समय एक घटना हुई जिसने आगे आने वाले दो तीन सालों को की पृष्ठभूमि तैयार कर दी। वो घटना क्या होगी, साइमन कमीशन, साइमन कमीशन जब लाहौर पहुंचा, साइमन कमीशन जब लाहौर पहुंचा तो उसके विरोध प्रदर्शन में, उसके विरोध प्रदर्शन में प्रोटेस्ट जो हो रहा था, प्रोटेस्ट अगेंस्ट साइमन कमीशन, ठीक है, इन लाहौर, इन लाहौर विरोध प्रदर्शन में लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय को लाठी चार्ज में, लाठी चार्ज में चोटें आई, तो he was severely injured, he was severely injured during a lathi charge under a protest in Lahore, और बाद में उनकी क्या हो गई, डेथ हो गई। ठीक है सर, अंबेडकर कैसे मेंबर बने जब वो इंडियन थे? देखो क्या है ना, डिवाइड एंड रूल की जो पॉलिटिक्स है वो बहुत सदियों से चली आ रही है, और हम इंडियंस को बड़ा मजा आता है डिवाइड एंड रूल की पॉलिटिक्स में। हमको एकता होनी ही नहीं चाहिए। अभी जैसे आपने कल इसका बड़ा बढ़िया एग्जाम्पल देखा होगा, कल जब ये न्यूज़ आई कि अदर स्टेट वाले बच्चे भी क्या करेंगे, Bihar का फॉर्म भरेंगे, तो आपने देखा कि कल अचानक से क्या होने लगा, Bihar में बहुत सारे लोग इस बात से नाराज होने लगे कि एक काम करो, रशिया वालों को भी बता दो कि आप भी भर सकते हैं, मार्स वालों को भी बता दो आप भी भर सकते हैं, हम लोग दूसरे स्टेट में नहीं भर पाते। जबकि ये पूरी तरह से सत्य नहीं है। अगर आप यूपी का ही एग्जाम्पल ले लीजिए तो यूपी में टीजीटी पीजीटी कोई भी दे सकता है, ठीक है, पीआरटी में भी वहां कोई भी दे सकता है, बशर्ते उसके पास डोमिसाइल होना चाहिए। तो कल ना यूपी Bihar के बच्चे लगे आपस में लड़ने, ज्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं, मेरे ग्रुप में झगड़ा हो रहा था, मेरे ग्रुप में झगड़ा हो रहा था बच्चों के बीच में, हाँ हाँ तुम लोग तो ऐसे करते हो, तुम लोग तो वैसे करते हो। सरकार को मैं आपको सच बताऊं, मेरे अंदर से पता नहीं क्यों ये आवाज आ रही है कि पता नहीं ये एग्जाम अगस्त में हो नहीं पाएगा, ठीक है। तो हम लोग ना छोटे-छोटे मुद्दों पे क्या करते हैं, लड़ते रहते हैं। ये लोग चले गए, भगत सिंह भी देश के लिए शहीद होकर चले गए, गांधी ने देश के लिए गोली खा ली, लेकिन हम आज भी गांधी और भगत सिंह के नाम पे लड़ते रहते हैं, एक दूसरे को गाली देते रहते हैं कि अरे बापू क्या किए थे, कुछ नहीं किए थे, इनको बापू कौन बोल दिया, कागज कहाँ है दिखाओ, है ना। होता है कि नहीं होता है? जो बीत गया है उस पर चर्चा करने का कोई मतलब नहीं है। अंबेडकर को लग रहा था कि साइमन कमीशन के अंदर ये बात कही गई थी कि जो दलित वर्ग के लोग हैं उनके लिए भी कुछ व्यवस्था इसमें रखी जाएगी, तो अंबेडकर को लग रहा था कि ये अच्छा मौका है जब हम दलितों के लिए आवाज उठा सकते हैं, इसलिए उन्होंने इसका क्या किया, उन्होंने इसका क्या किया, इन्होंने उसका क्या किया, समर्थन किया, ठीक है, इन्होंने इसका समर्थन किया, ठीक है। दूसरा, कल मेरे ऊपर कुछ लोगों ने जो है वो उल्टा सीधा लिखा है। कल जब मैंने, मैंने और आयुष सर ने इवेंट किया था तो मैंने उसमें कह दिया था लास्ट में जाने से पहले कि Bihar सरकार को एक बार बैठ के एक अच्छे से नियमावली बना लेनी चाहिए। तुम हर चौथे दिन तो नियम चेंज कर दे रहे हो। आप देख लीजिए ना, जब से ये नोटिफिकेशन आया है, पहले बोल रहे थे एग्जाम नहीं लेंगे, नियोजित शिक्षक जो है वो मेरिट के आधार पे बनेगा, फिर तुमने एग्जाम ले लिया, फिर सिलेबस बताने में तुमने आधा घंटा, फिर सिलेबस में चार बार चेंज किया कि अच्छा एक काम करते हैं, पहले वाले को क्वालिफाइंग कर देते हैं, दूसरे वाले में नेगेटिव मार्किंग कर देते हैं। अभी भी क्लियर नहीं किया गया कि नेगेटिव मार्किंग कितना होगा, हम लोग अंदाजा लगा रहे हैं कि नेगेटिव मार्किंग इतना हो सकता है। पहले प्राइमरी में बीटेक वालों को मना कर दिया, फिर बोला ठीक है चलो प्राइमरी में भर सकते हैं। पहले सीटेट वालों को मना किया गया कि अपीयरिंग वाले नहीं दे सकते, फिर कहेंगे अच्छा चलो दे देंगे। फिर कहा गया दूसरे राज्य वाले नहीं, Bihar राज्य का स्थायी निवासी। तो भैया अगर तुम इतनी बार नियम चेंज कर रहे हो तो बैठ के नियम बना लो ना यार, नहीं हो पा रहा हमको बुला लो, हम बता देंगे क्या नियम होना चाहिए, हम क्या गलत बोले वीडियो में। लेकिन उसमें कुछ सरकार के चमचे टाइप के लोग आ गए कि ज्ञान दे रहा है बेटा। तो इस धरती पे सबको खुश करना बहुत क्या होता है, कठिन होता है, तो इसका प्रयास भी नहीं करना चाहिए, ठीक।
चलिए छोड़िए, ये सब छोड़िए, अब देखिए आगे, ठीक है। तो लाला लाजपत राय को चोट आई और बाद में उनकी मृत्यु हो गई, बाद में उनकी मृत्यु हो गई। अच्छा, लाला लाजपत राय को ना भगत सिंह क्या करते हैं, भगत सिंह अपने पिता की तरह मानते थे, और जब लाला लाजपत राय को चोट लगी तो भगत सिंह ने बोला कि मैं उस ऑफिसर को जान से मार दूंगा जिसने लाला जी पे लाठियां चलवाई हैं। लाला जी यहां एक डायलॉग भी दे देंगे, वो बोलेंगे कि मेरी, मेरे शरीर पे पड़ी एक एक लाठी ब्रिटिश की ताबूत में आखिरी कील साबित होगी, ये बात भी वो बोल देंगे। तो यहां से सीन में एंट्री होगी भगत सिंह की। लेकिन भगत सिंह जैसे और बहुत सारे क्रांतिकारी भारत की आजादी में पहले से काम कर रहे थे। भगत सिंह ने उसको एक अलग ऊंचाई पे पहुंचाने का काम किया। तो एक दूसरा धड़ा जो कांग्रेस के अलावा 1922 से 1930 के बीच में काम कर रहा था, 1922 से 1930 के बीच में एक दूसरा धड़ा जो काम कर रहा था, उस दूसरे धड़े को हम क्या बोलते हैं? उस दूसरे धड़े को हम बोलते हैं क्रांतिकारी राष्ट्रवादी। क्या बोलते हैं? क्रांतिकारी राष्ट्रवादी बोलते हैं। रिवोल्यूशनरी, रिवोल्यूशनरी नेशनलिज्म बोलते हैं, रिवोल्यूशनरी नेशनलिज्म बोलते हैं। ठीक, क्या बोलते हैं? Revolutionary nationalism. तो अभी कोई हमसे पूछ रहा था कि सर काकोरी कांड वाला 1925 वाला कैसे होगा, ठीक, 1925 वाला कैसे होगा, तो वो सब इसके अंदर पढ़ोगे, क्रांतिकारी राष्ट्रवाद के अंदर पढ़ोगे, जिसमें आप एचआरए और एचएसआरए के बारे में पढ़ोगे, हिंदुस्तान रिपब्लिकन आर्मी और सोशलिस्ट एसोसिएशन के बारे में पढ़ोगे। ठीक, इस पर हम लोग कल चर्चा करेंगे। अभी एक चीज और सुन लो, क्या एक चीज और सुन लो क्या, ठीक है, 1929 में कांग्रेस का, कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन हुआ, कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन हुआ। इसमें पहले गांधी को अध्यक्ष बनाया जाना था, गांधी को अध्यक्ष बनाया जाना था, परंतु गांधी ने अपनी जगह, गांधी ने अपनी जगह जवाहरलाल नेहरू को, जवाहरलाल नेहरू को अध्यक्ष बनाया। पहले गांधी को अध्यक्ष बनाया जाना था, पर इस लाहौर कॉन्फ्रेंस के, लाहौर कॉन्फ्रेंस 1929 अध्यक्ष कौन बनेंगे? जवाहरलाल नेहरू। और यहाँ आपने पढ़ा है कि जवाहरलाल नेहरू लोग जो है वो क्या कह रहे थे, वो सचिव थे उस कमेटी के, नेहरू कमेटी के, पर उन्होंने साइन नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि वो लोग क्या डिमांड कर रहे थे? टोटल इंडिपेंडेंस की डिमांड कर रहे थे, टोटल इंडिपेंडेंस की डिमांड कर रहे थे, है ना? जो आदमी टोटल इंडिपेंडेंस की डिमांड कर रहा है, अगर आप उसको 1929 लाहौर कॉन्फ्रेंस में, यानी अगले साल उसको प्रेसिडेंट बना दोगे, तो आपको क्या लगता है कि इस वाले कॉन्फ्रेंस में वो टोटल इंडिपेंडेंस की डिमांड उठाएगा कि नहीं उठाएगा? उठाएगा कि नहीं उठाएगा? उठाएगा। इसलिए आप पढ़ते हो कि लाहौर कॉन्फ्रेंस में क्या किया गया? पूर्ण स्वराज का, पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पास किया गया। Total independence resolution was passed in Lahore conference. Lahore conference. Lahore कौन सी नदी के किनारे है? लाहौर कौन सी नदी के किनारे है? रावी नदी के किनारे है, ठीक है। और कॉन्फ्रेंस मैंने आपको बताया था ज्यादातर कब होते थे? दिसंबर में होते थे। कॉन्फ्रेंस ज्यादातर कब होते थे? दिसंबर में होते थे। तो दिसंबर के एंड में होते थे ये ना, तो एक एक डेट डिसाइड कर ली। क्या डिसाइड कर ली गई? एक डेट डिसाइड कर ली ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जनवरी 1930 को क्या किया गया? पूरे देश में, पूरे देश में स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। स्वतंत्रता दिवस मनाया गया, इंडिपेंडेंस डे मनाया गया। क्या मनाया गया? इंडिपेंडेंस डे मनाया गया ऑन ट्वेंटी सिक्स ऑफ़ जनवरी 1930 को। इसीलिए आप पॉलिटी में पढ़ते हैं कि 26 जनवरी को संविधान लागू किया गया, क्योंकि इंडिपेंडेंस डे कब मनाया जाता है? 15 अगस्त को। तो इस डेट, चूँकि ये डेट हमारे लिए इंपॉर्टेंट थी, इसीलिए जब कॉन्स्टिट्यूशन पास होता है तो दो महीने का वेट कर लेते हैं, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन बना था 26 नवंबर 1949 में, पर उसको उस दिन ना पास करके क्या किया गया? 26 जनवरी का वेट किया गया और 26 जनवरी को क्या मनाया गया? इंडिपेंडेंस डे मनाया गया। ठीक? 1930 में मनाया गया था, इसलिए आप 1950 से 26 जनवरी को किसके तौर पे मनाते हैं? रिपब्लिक डे के तौर पे मनाते हैं। बताइए, क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? अच्छा, यहाँ पे नोट करके आपको एक बात बता दूँ, गांधी ने कांग्रेस के एकमात्र अधिवेशन में अध्यक्षता की थी, केवल एक बार बने थे, केवल एक बार अध्यक्ष बने थे ना, अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। वो कौन सी? 1924 में कहा हुआ था? बेलगांव अधिवेशन हुआ था। बेलगांव अधिवेशन हुआ था। बेलगांव कहाँ है? कर्नाटक में। बेलगांव कहाँ है? कर्नाटक में। तो Belgaum conference 1924, Gandhi was the only time presided the conference of Congress. ठीक है, क्लियर है? क्लियर है? तो 1922 से 30 तक कांग्रेस में क्या हो रहा था वो आपने देखा। अब कल की क्लास में 1920 से 19 1922 से 1930 के बीच में रिवोल्यूशनरी नेशनलिज्म पढ़ेंगे, क्रांतिकारी राष्ट्रवादी पढ़ेंगे, यानी चंद्रशेखर आजाद, रामप्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खान, काकोरी कांड, भगत सिंह और असेंबली बम कांड, सैंडर्स हत्याकांड, इनके बारे में कल पढ़ेंगे। ठीक है? मुन्नी पूछ रही हैं कि 15 अगस्त को ना इंडिपेंडेंस डे मनाया जाता है। मैंने क्या बोला बेटा, लाहौर कॉन्फ्रेंस कब मनाया गया? 1929 में, दिसंबर में। और इस कॉन्फ्रेंस में क्या हुआ? पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पास किया गया कि अब हम कंप्लीट आजादी लेंगे, मतलब हमने अपने दिलों में आजादी तो हासिल कर ही ली है, एक्चुअली नहीं हुई है, बाद में हो जाएगी। तो सिंबॉलिकली क्या होगा, हम लोग एक स्वतंत्रता दिवस मनाएँगे जो पहली बार मनाया गया 26 जनवरी 1930 में।
26 जनवरी 1930 में। तब से हर साल 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस मनाने की प्रथा थी। लेकिन जब संविधान बन के तैयार हुआ, संविधान बन के तैयार हुआ 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, और उससे पहले 15 अगस्त 1947 वो दिन था जिस दिन भारत आजाद हो गया था। तो अब हमारा इंडिपेंडेंस डे क्या बन गया? 15 अगस्त। तो फिर आप एक बात बताइए, जिस डेट को आप 17 साल से मना रहे थे उसको छोड़ देते क्या? नहीं छोड़ सकते ना। इसीलिए संविधान को दो महीने रोक के 26 जनवरी 1950 को मनाया गया, ताकि इस डेट को अपने लिए हम एक इंपॉर्टेंट डे मना लें। तो हमने दो डेट इंपॉर्टेंट बना ली। 15 अगस्त 1947 जिस दिन हम आजाद हुए वो हमारा रिपब्लिक डे बन गया स्वतंत्रता के बाद, और 26 जनवरी को हमने क्या कर लिया, रिपब्लिक डे के तौर पे मनाना स्टार्ट कर दिया। क्लियर है? क्लियर है भाई? क्लियर है भाई? बोलो। Sir do we have to study ancient? यार वो मैं करा दूंगा भाई, अभी तुम लोग ये कर लो। इस एक टॉपिक से 15 सवाल पीआरटी में आएगा कम से कम, टीजीटी पीजीटी में कम से कम पांच पांच छह छह सवाल आएगा। मैं पागल थोड़ी ना हूं जो इस टॉपिक पे इतनी मेहनत कर रहा हूं। समझ ही नहीं रहे हो यार तुम लोग, पता नहीं क्या करना चाह रहे हो। सोशल साइंस से टोटल मिला के 10 से 12 सवाल आएंगे, वहां करेंगे क्वेश्चन का प्रैक्टिस, वहां क्वेश्चन के थ्रू समझाएंगे जब एंशिएंट और मिडीवल पढ़ाएंगे और बचा कुचा मॉडर्न पढ़ाएंगे। आई बात समझ में? पीआरटी में इस टॉपिक से कम से कम, कम से कम 10 सवाल आने ही आने हैं, ठीक है सर। चौथी स्लाइड प्लीज बेटा, हम पूरा ही अभी अपलोड कर दे रहे हैं, देख लेना। ये रही चौथी स्लाइड। पीजीटी में भी पढ़ना है भाई, बिल्कुल पढ़ना है, क्यों नहीं पढ़ना है। ठीक है चलिए। अच्छा एक चीज याद रखिएगा, हम अपने तय सीमा से पीछे चल रहे हैं। कायदे से होना ये चाहिए था कि आज क्लास नंबर 11 है तो 1920 से 30 वाला पार्ट खत्म हो जाना चाहिए था। तो मैं या तो संडे को आपकी क्लास 2 घंटे की एक्स्ट्रा एक क्लास लगाऊंगा, ठीक, क्योंकि मुझे किसी भी हालत में ये इस वीक में खत्म करना है, ठीक, क्योंकि मेरे को सोशल साइंस पढ़ाना है, 1 घंटे की क्लास मिलती है, तो आप मान के चलिए कि सोशल साइंस में महीना भर लगेगा आराम से, ठीक है। चलो अब कुछ नहीं बताएंगे, दूसरी क्लास का टाइम हो गया, अब कल पूछना जो पूछना है। टाटा बाय बाय। चलो भाई टीजीटी एसएसटी वालों वर्ल्ड हिस्ट्री में आओ जल्दी से।
वाईटी पे नहीं यार, यहाँ लूँगा ना एप्लीकेशन पे पैसा। बाप माथा नोच लेते हो तुम लोग। पैसा एप्लीकेशन पे दियो तो एप्लीकेशन पे पढ़ाएँ कि वाईटी पे पढ़ाएँ?